Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम Partnership Fundamental के एमसीक्यूज करने वाले हैं। गाइस आपको एमसीक्यूज मेरे टेलीग्राम चैनल पर Tabita Massey class 12th अगर आप ज्वाइन करोगे तो वहाँ पर चैप्टर वाइज आपको एमसीक्यूज मिल जाएंगे और इवन Accounts, Business and Economics तीनों सब्जेक्ट पर मिलेंगे, तो आपको वो ज़रूर से ट्राई करने हैं। तो उसके लिए आपको टेलीग्राम पर चैनल ज्वाइन करना होगा। आज जो हम एमसीक्यूज करेंगे गाइस वो सीखने के पर्पज से कर रहे हैं, क्योंकि यही एमसीक्यूज हैं जो अलग अमाउंट के साथ हमारे एग्जाम्स में आएंगे, तो हमें सीखना है एमसीक्यूज को। मैं क्वेश्चन लिखूंगी, आपको भी रजिस्टर लेके बैठना है, क्वेश्चन लिखना है और सॉल्व करना है, लेकिन मेरे से पहले ट्राई करना है क्वेश्चन को सॉल्व करने का। इसका मतलब क्या हुआ कि आपको अपनी स्पीड पर वर्क करना है। जितनी जल्दी मैं सॉल्व करूंगी उतनी ही जल्दी आपको सॉल्व करना है, क्योंकि Accounts में जनरली पेपर इसलिए छूटता है क्योंकि हम स्पीड मेंटेन नहीं करते। तो हमें स्पीड कैसे मेंटेन करनी है उसको सीखना है। तो जल्दी से अपना रजिस्टर निकाल लो, पेन निकाल लो और मेरे साथ सॉल्व करो। तो सबसे पहले गाइस जो मैं Fundamental से क्वेश्चन ले रही हूँ वो ले रही हूँ इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग का। आप सबको पता होगा इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग का टॉपिक, राइट। महेश एक पार्टनर है पार्टनरशिप फर्म में, विड्रॉ करता है guys 15,000 at the end of each quarter. कौन सा ईच क्वार्टर? क्वार्टरली में एट द एंड, ठीक है। दूसरी इंफॉर्मेशन क्या गिवन है, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है 6% पर एनम। इंटरेस्ट जो हमें गिवन है वो 6% पर एनम से गिवन है। तो आप जल्दी से सॉल्व करेंगे इसे। हमें सबसे पहले अपनी ड्राइंग्स को क्वार्टरली गिवन है तो टोटल ड्राइंग्स क्या होगी, 4 से मल्टीप्लाई करेंगे। एक साल में 4 क्वार्टर होते हैं। 6% पर एनम तो रेट ऑफ इंटरेस्ट। टाइम कितना लेंगे, एंड ऑफ ईच क्वार्टर। तो गाइस टेबल में आपको याद होगा मिडल में 6 होता है क्वार्टरली के लिए, मिडल में 6 होता है, बिगनिंग में 1.5 प्लस हो जाता है और एंड में 1.5 लेस। तो 4.5 हम यहाँ लेंगे डिवाइडेड बाय 12। तो आपको ये टेबल जो बहुत इजी सी मैंने बहुत सारी वीडियोस में सिखाई है, आपको ज़रूर से याद रखनी है। शॉर्ट्स में भी इन, इस टेबल को सिखाया गया है, ठीक है। यानी कि आप मेरी अगर शॉर्ट्स देखोगे उसमें भी मैंने इस टेबल को इजी वे में सिखाया है। अब गाइस इसको सॉल्व करेंगे, बहुत आसान है इसको सॉल्व करना। देखो 2 0 से 2 0, 6 से 12 कट गया, ठीक है, 2 से ये कट गया। अब हमारे पास क्या आ गया, ये भी पॉइंट हटाया तो नीचे 0, इससे कट गई 1 0, और 45 को 3 से मल्टीप्लाई करना है तो 3 5 ज़ा 15, 1350 आंसर होगा। सो हमें एमसीक्यूज में सबसे पहले आंसर नहीं देखना, टाइम वेस्ट नहीं करना, हमें अपना आंसर निकालना है, क्योंकि अगर हम आंसर देखेंगे समय बर्बाद होगा। इसलिए आंसर क्या है 1350। अब चेक करो क्या ये ऑप्शन है, तो यस ये डी ऑप्शन में है, तो यानी कि आपने सही किया है। इसके बाद गाइस हम क्वेश्चन नंबर सेकंड लेते हैं।
आई होप आप लोगों ने भी इसका आंसर निकाला होगा और आपका भी यही आ रहा होगा। इसके बाद गाइस सेकेंड क्वेश्चन जो है उसमें सलमा एक पार्टनर्स है, पार्टनर्स है कह रही हूँ, नहीं, सलमा एक पार्टनर है फर्म में and she withdraw 4000 per month. कितना विड्रॉ कर रही है वो? 4000 पर मंथ है and middle of every month, middle of every month during the year ended if the interest on drawing is 8%. IOC कितना है? IOD, interest on drawing 8% per annum. अब क्या करना है, 4000 हमें गिवन है पर मंथ, तो इसे ईयरली कन्वर्ट करेंगे तो एक साल में 12 महीने होते हैं। मिडल का मतलब क्या हुआ गाइस, हमें टेबल याद होनी चाहिए सिक्स बाई ट्वेल्व, मिडल में six by twelve into eight percent. बहुत आसानी से सॉल्व हो जाएगा गाइस। अगर आप करोगे 12 से 12 कट गया, आप चाहो तो टोटल ड्राइंग 12 को 4 से मल्टीप्लाई करके 48,000 निकाल सकते हो, अदरवाइज सिंपल ऐसे सॉल्व कर दिया। ये दो जीरो से दो जीरो कट गई, अब इसको मल्टीप्लाई कर देना है, 48 मल्टीप्लाई बाय 40, 0 1920। तो आंसर हमारा क्या होना चाहिए, 1920, जो कि अगेन ऑप्शन है, डी ऑप्शन है 1920। तो इट मीन्स हमने सही किया है जो हमारा आंसर आ रहा है। अदरवाइज आंसर देखोगे तो कंफ्यूज हो जाओगे, तो आपका भी यही आंसर आना चाहिए। इसी स्पीड से आपको भी करना है और इवन मेरे से जल्दी करना है, ठीक है। तो अब आप ये चीज़ नोटिस करिए आपने कि हमें ड्राइंग कैलकुलेट करते वक्त किन किन बातों का ध्यान रखना है। टोटल ड्राइंग हमें निकालनी है सबसे पहले, रेट हमें गिवन होगा 6%, 8% और मंथ आपको पता होनी चाहिए, तो मंथ के लिए टेबल याद होनी चाहिए गाइज आपको, ठीक है। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन जो है गाइस वो थियोरेटिकल है, जो कि आप बहुत आसानी से बता सकते हो। In the absence of partnership deed a partner is entitled to interest on capital. अगर हमारी डीड नहीं है तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कितने रेट पर दिया जाता है? तो बिल्कुल भी नहीं दिया जाता आईओसी पर इंटरेस्ट। तो इसमें ऑप्शंस तो हमें दे रखे हैं 12%, 5%, 6% एंड नन ऑफ दीज। तो हम सिलेक्ट करेंगे नन ऑफ दीज, क्योंकि आईओसी पर इंटरेस्ट नहीं दिया जाता अगर पार्टनरशिप डीड, हमारी पार्टनरशिप डीड नहीं है तो, क्योंकि फिर हमारा पार्टनरशिप एक्ट 1932 अप्लाई हो जाता है और वो सिर्फ एक चीज़ के लिए एग्री करता है, क्या देने के लिए, interest on loan 6% per annum से, ठीक है। आगे बढ़ेंगे guys, pick the odd one out. इसमें से आपको ऑड वन आउट निकालना है in respect of the fix capital account. तो फिक्स कैपिटल अकाउंट में इन्होंने हमें ऑप्शन दे रखे हैं, first capital introduce, second option दिया interest on capital, third option इन्होंने दिया कैपिटल विड्रॉन, फोर्थ इन्होंने दिया नन।
तो अगर आपको इसमें से ऑड वन आउट निकालना है फिक्स कैपिटल के रिलेशन में, तो फिक्स कैपिटल के रिलेशन में गाइस कैपिटल अकाउंट में कैपिटल इंट्रोड्यूस्ड आता है, कैपिटल विड्रॉन आता है, बट इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं आता, क्योंकि वो किसमें चला जाता है, हमारे करंट अकाउंट में। तो ऑड वन आउट क्या होगा आपका, सेकंड ऑप्शन होगा। इसके बाद गाइस जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये मैं चाहूंगी कि आप रजिस्टर में मेरे साथ सॉल्व करें, ठीक है, जिसमें हमें बाबा एक मैनेजर है पार्टनरशिप में, is entitled to a salary of 8000 per month. बाबा को सैलरी मिल रही है 8000 पर मंथ। आगे क्या कहते हैं, and a commission of, commission कितना मिल रहा है, 5% पर एनम से, 5% on net profit, on net profit, ठीक है। After charging such commission, after charging such commission का मतलब क्या होगा गाइस, 5 अपॉन में 105, ठीक है। आफ्टर चार्जिंग सच कमीशन का मतलब क्या होता है कि वही कमीशन का अमाउंट 100 में प्लस हो जाता है और बिफोर के केस में प्लस नहीं करते। अब उन्होंने बोला प्रॉफिट हमें गिवन है 13,56,000, हमें क्या निकालना है, कितना टोटल रेम्यूनरेशन इस पर्सन को जाएगा, जो भी है ये बंदा बाबा, इसको कितना पैसा जा रहा है। तो गाइस अगर मैं बोलूं कि इसको एक तो हमें कमीशन देना है, एक सैलरी देनी है, तो सैलरी कितनी बन रही है, 8000 पर मंथ के हिसाब से 12 से अगर मैं मल्टीप्लाई करूं 96,000 तो इसको सैलरी चली गई, राइट। अब कमीशन देना है नेट प्रॉफिट पर, तो देखो प्रॉफिट में से पहले सैलरी लेस करो, कितना आएगा, 13,56,000 में से 96,000 अगर लेस करें तो आ गया हम्म, पंद्रह में से नौ गए छः बारह, ट्वेल्व लैख सिक्सटी थाउजेंड का हमें कितना परसेंट देना है, 5 अपॉन में 105। 105 का कंसेप्ट क्लियर है, आफ्टर चार्जिंग सच कमीशन। अब हमें इसे काटना है 21। अब देखो 21 के किस टेबल से ये कर सकते हो, तो बहुत इजी से मैं आइडेंटिफाई कर पा रही हूँ कि अगर मैं 21 को 6 से मल्टीप्लाई करूँ तो 126 आएगा, तो ये चीज़ कट गया 6 से, तो अमाउंट आ गया 60,000। तो 96 प्लस 60 सैलरी प्लस कमीशन मिला के उसको मिलेगा 1,56,000। अब हमें आंसर देखना है कि क्या जो हमने निकाला वो है, तो यस गाइस ये ऑप्शन भी 1,56,000 डी नंबर पर दे रखा है, तो इट मीन्स हमने सही किया है, ठीक है। तो आपको भी साथ के साथ करना है। इसके बाद गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पकड़ते हैं, जिसमें सुरेंद्र, जितेंद्र, राजीव पार्टनर है, sharing profit and loss in the ratio of 532। तो सबसे पहले तो हम लिखते हैं, आप भी अपने रजिस्टर में लिखो साथ के साथ और इसे सॉल्व करना है। क्वेश्चन नंबर 6 है गाइस, सुरेंद्र, जितेंद्र एंड राजीव, तीन पार्टनर्स हैं फर्म में और जिनका रेशियो हमें गिवन है five is to three is to two. आगे वो कहते हैं as per partnership deed Rajeev is to get a minimum amount of ten thousand in profit. Rajeev को हमने मिनिमम दस हजार रुपए तो देने हैं। नेट प्रॉफिट हमें हो रहा है चालीस हजार रुपए। तो अब हमें निकालना क्या है, इसकी डेफिशिएंसी निकालनी होगी। डेफिशिएंसी निकालनी है राजीव की, बहुत इजी सा है। चालीस हजार में राजीव का शेयर निकाल दो, पाँच तीन आठ नौ दस, यानी कि टू बाय टेन, आठ हजार रुपये इसका बन रहा है, लेकिन हमने इसे दस हजार देने थे, तो दस माइनस आठ कितना हुआ, दो हजार की डेफिशिएंसी। अब हमें दो हजार चेक करना है, गिवन है, yes, C option two thousand given है। तो इतनी ही जल्दी से गाइज आपको भी करना है कि इसका शेयर निकालेंगे, आठ हजार बन गया, बनना कि, देना कितना है हमने उसको दस हजार, तो दो हजार डेफिशिएंसी के हैं। अब इसके बाद guys next question, question number seven है, इसको ट्राई करते हैं। आप भी अपने रजिस्टर में साथ के साथ नोट करो भाई। बबली, सुमन एंड भारती, कौन कौन है? बबली है, सुमन है एंड भारती है, क्या नाम रखे हैं। पार्टनर्स हैं, sharing profit in the ratio equally, ठीक है। Babli drew regularly four thousand in the beginning of every month. Interest on drawing के गाइस बहुत सारे क्वेश्चन आए हैं, अच्छे तरीके से प्रैक्टिस करनी है। बबली जो है गाइस, कौन है बबली? ये रही बबली, ठीक है। ये चार हजार रुपये बिगिनिंग में निकालती है एवरी मंथ, तो मल्टीप्लाई बाय टोटल ड्राइंग के लिए हमें कितने से मल्टीप्लाई करना है, बारह से। आगे क्या कहते हैं, every month for six months, छः महीने तक के लिए निकालती है, तो छः महीने वाला लेंगे, छः महीने मतलब six months and six months ended thirty September, छः महीने तक उसने पैसे निकाले, हर महीने चार हज़ार रुपये, तो चार छः टोटल ड्राइंग कितनी आ गई आपकी, चौबीस हज़ार रुपये। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग हमें गिवन है गाइस फाइव परसेंट, और हमें जो मेन चीज़ होती है ये निकालना है, इसके लिए टेबल सिक्स मंथ वाली क्या कहती है गाइस, सिक्स, और इसमें क्या करते हैं हम, सिक्स सिक्स मंथ्स की क्या होती है, ओ सिक्स मंथ्स की होती है गाइस, याद है आप लोगों को? नहीं याद? मंथली की याद करना, मंथली वाली होती है आपकी बिगनिंग मिडल एंड सिक्स, ठीक है, पॉइंट फाइव होता है add and point five less, ये होता है मंथली का। तो आपका मिडल मतलब sorry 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 monthly का ये होता है, तो सिक्स मंथ्स का इसका हाफ कर देते हैं थ्री, अब इसमें पॉइंट फाइव ऐड करो, इसमें पॉइंट फाइव लेस करो। समझ आया? नहीं आया अभी? कोई बात नहीं, दोबारा समझाती हूँ। देखो हमें ये टेबल याद करनी होती है गाइज एवरेज टाइम पीरियड निकालने के लिए। हमारी जो टेबल होती है नॉर्मली वो इस तरीके से बनती है जिसमें तीन सेक्शन होते हैं, ठीक है, जैसे हम ज़ीरो कांटा बनाते हैं, ये हम स्टार्टिंग में लेते हैं गाइज, आप ले सकते हो क्वार्टरली ले सकते हो, मंथली और फॉर सिक्स मंथ, ठीक है। अब क्वार्टरली और मंथली के लिए सिक्स सिक्स लेते हैं अगर मिडल में ड्राइंग विड्रॉ होती है।
अगर बिगिनिंग में हो या फिर एंड में तो क्या करेंगे, क्वार्टरली में सिक्स में वन पॉइंट फाइव ऐड हो जाता है और एंड के लिए वन पॉइंट फाइव लेस हो जाता है। मंथली के लिए इस सिक्स में पॉइंट फाइव ऐड होता है और पॉइंट फाइव लेस होता है सिक्स में, तो सिक्स में पॉइंट फाइव ऐड हुआ तो सिक्स पॉइंट फाइव लेस हुआ तो फाइव पॉइंट फाइव। सिक्स मंथ्स के लिए क्या करते हैं, इस सिक्स का आधा कर देते हैं तो थ्री हो जाता है, तो ऐड करते हैं पॉइंट फाइव, थ्री पॉइंट फाइव लेस करते हैं तो टू पॉइंट फाइव। अब हमारे को जो गिवन है गाइस, हमें क्या गिवन है, ये छः महीने के लिए विड्रॉ करता है तो टोटल ड्राइंग आ गई चौबीस हज़ार फाइव परसेंट के हिसाब से। एंड आ, आगे क्या बोला है इसने, ये जो ड्राइंग विड्रॉ करता है four thousand in the beginning of every month, beginning में हमें थ्री पॉइंट फाइव लेना है डिवाइडेड बाय ट्वेल्व। अब इसे सॉल्व करते हैं हम लोग, दो जीरो तीन जीरो कट गई, बारह दूनी चौबीस, दो पंजे दस, and the answer will come three fifty. तो ये गाइस टेबल है, इसको ज़रा अच्छी तरीके से माइंड में बिठाना है हम लोगों को और बहुत आसान है इसको याद करना। तो इस तरीके से आप आंसर निकाल दोगे। और थ्री फिफ्टी अब हम चेक करते हैं, येस ऑप्शन ए में थ्री फिफ्टी गिवन है। अब गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन नहीं एट पे पहुंच गए हैं हम लोग। Wow, the firm of Satendra and Jitendra earn a profit of three lakh twenty five thousand. Guys दो पार्टनर है और उनका प्रॉफिट गिवन है तीन लाख पच्चीस हजार रुपये। ठीक है, आगे क्या कहते हैं, they have decided to donate ten percent of this profit to an N G O working for a senior citizen. उन्होंने कहा हम टेन परसेंट तो डोनेट कर देंगे पैसा। ठीक है, किसे कर रहे हैं डोनेट, एनजीओ को कर रहे हैं। Choose the correct journal entry related to the statement. अब उन्होंने जो एंट्री दी है बच्चे, वो दी है प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन से रिलेटेड, यानी कि प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन में कितना प्रॉफिट उनको डिस्ट्रीब्यूट होगा। तो कितना होगा गाइस, अगर मैं आपसे पूछूं कितना होगा, अगर उन्होंने बोला कि हम टेन परसेंट डोनेट कर रहे हैं तो टेन परसेंट कितना हुआ इसका, तीन लाख पच्चीस हजार का कितना हुआ, बत्तीस हजार पाँच सौ। तो तीन पच्चीस में से बत्तीस हजार पाँच सौ अगर हम लेस कर दें तो कितना आएगा, आ, ये आ गया फाइव, फोर में से टू गया टू, एंड ट्वेल्व में से थ्री गया nine, and two lakh ninety two five hundred इनका बचा हुआ प्रॉफिट है जो कि डिस्ट्रीब्यूट होगा दोनों पार्टनर में इक्वल रेशो में, क्योंकि कुछ भी प्रॉफिट शेयरिंग रेशो गिवन नहीं है। तो हम लोग अगर इसे बांटें गाइस तो पार्टनर्स के लिए जो रेशो दे रखी है वो इक्वल दे रखी है, तो दो लाख बानवे हज़ार पाँच सौ को इक्वल बांटेंगे तो एक पर्सन को मिलेगा One lakh forty six two fifty. तो आपके हिसाब से क्या जनरल एंट्री होनी चाहिए? Profit and loss appropriation account debit होगा गाइस और पार्टनर्स क्रेडिट होंगे, जो भी दो पार्टनर्स हैं इतने अमाउंट से। तो यहाँ पर एंट्रीज जो हमें दे रखी है उसमें गलत एंट्रीज भी दे रखी है कि पार्टनर डेबिट होंगे और अप्रोप्रिएशन क्रेडिट होगा दो लाख बानवे हज़ार पाँच सौ से, तो जी ये गलत है। सेकेंड एंट्री इन्होंने दी बत्तीस हज़ार पाँच सौ अप्रोप्रिएशन में डेबिट हो रहे हैं और पार्टनर के करंट अकाउंट में क्रेडिट हो रहे हैं, एंट्री गलत है गाइस। थर्ड एंट्री इन्होंने दी है हमें profit and loss appropriation account debit होगा टू पार्टनर्स का अकाउंट, करंट अकाउंट इन्होंने यूज़ किया है। तो ठीक है, हम यहाँ पर ये वाली एंट्री गाइस चूज करेंगे, क्योंकि क्यों करेंगे, क्योंकि पार्टनर्स को ये पैसा मिलना है, तो यानी कि थ्री थ्री यानी कि थर्ड ऑप्शन जो है इसमें करेक्ट होगा। अब इसके बाद गाइस जो नाइन्थ क्वेश्चन है वो है फर्स्ट जनवरी 2021 को एक पार्टनर लोन देता है फर्म को। कितने का लोन दे रहा है गाइस? एक लाख रुपए का लोन दे रहा है, ठीक है, एक लाख का। ये तो आप लोग क्वेश्चन मुंह जबानी कर दोगे। एक लाख रुपए का लोन दे रहा है फर्म को, in the absence of agreement interest on loan हम उसे इकतीस मार्च को कितना देंगे। अब इसने ये लोन कब दिया, तो आपको डेट गिवन है एक जनवरी 2021 को, और हमें इकतीस मार्च 2021 तक का उसका इंटरेस्ट निकालना है। तो बहुत आसान है गाइस, हमें इंटरेस्ट का कुछ अमाउंट गिवन नहीं है तो सिक्स परसेंट होगा। हाउ मेनी मंथ्स, जनवरी फरवरी मार्च, तीन महीनों का निकालेंगे, कट जाएगा ये, और अगर हम ये काटें सॉल्व करेंगे, मेरा आंसर आ रहा है पंद्रह सौ। तो बी ऑप्शन है गाइस पंद्रह सौ जो कि करेक्ट है, ठीक है। एंड क्वेश्चन नंबर टेंथ क्या है, which of the following item is not dealt through profit and loss. इनमें से कौन सी आइटम है जो profit and loss appropriation account में नहीं आती? आप मुझे बताएं कौन सी आइटम नहीं आती guys. Interest on partners loan, क्या ये आता है अप्रोप्रिएशन में? तो पहला ही ऑप्शन है इंटरेस्ट ऑन पार्टनर लोन नहीं आता। सेकंड उन्होंने बोला पार्टनर सैलरी अप्रोप्रिएशन में आती है, पार्टनर्स का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आता है, पार्टनर का कमीशन आता है। तो फर्स्ट ऑप्शन ये है guys interest on partners loan नहीं आता। तो गाइस आज के इस वीडियो में हमने टोटल टेन एमसीक्यूज करे और इसमें आई होप आप लोगों को स्पीड का पता चला होगा कि किस स्पीड से आपको क्वेश्चंस को करना है, और ये वीडियो हेल्पफुल हेल्पफुल रही होगी। गाइस आपको टेलीग्राम पर चैनल ज्वाइन करना होगा ताकि आपको एमसीक्यू समय समय पर मिल सके और आप उनकी प्रैक्टिस कर सको। और अपने डाउट मेरे से इंस्टाग्राम पर मेरी आईडी है tabita massey, या फिर youtube पर कमेंट के थ्रू पूछ सकते हैं। Thank you.